जितने भी मेरे डियर स्टूडेंट हैं सबको वेलकम करता हूँ, खासकर एमपी के, तो उनके लिए कुछ अपडेट जारी किया गया है। बहुत दिनों के बाद जो है वेबसाइट पर कुछ अपडेट जो है दिया गया है, तो आज हम इस अपडेट के बारे में बात करेंगे। वैसे आपके सामने अपडेट रखा गया है, ठीक है, देख सकते हैं आठ एक दो हज़ार चौबीस के डेट में यह अपडेट जारी किया गया है। तो आठ, आठ एक को शाम में जारी किया गया, तो शाम में वीडियो नहीं बन पाया, आपके सामने अभी आ रहा है। इस अपडेट का क्या मतलब है, और बिल्कुल यह आपके रिजल्ट से ही संबंधित कोई अपडेट है जिसको हम लोग अच्छे से देखेंगे क्या है आखिर इस अपडेट में, समझ रहे हैं। तो चलिए, आवश्यक सूचना, समझ रहे हैं ना, आवश्यक सूचना है madhya pradesh nurses registration council यानी MPNRC भोपाल द्वारा आयोजित परीक्षा के परिणाम के संबंध में। यहाँ पे ये जो अपडेट है देख सकते हैं कि जो MPNRC के द्वारा जो एग्ज़ाम हुआ है, चाहे GNM first year, second year, third year या फिर आपके एएनएम के एग्ज़ाम हुए हैं, तो उनके रिजल्ट के संबंध में यह जो है आपके नोटिस दिए गए हैं। माननीय उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट के सामने परिणाम जारी करने हेतु आवेदन क्रमांक पीआईडी नंबर एक सौ उन्नीस दो हज़ार चौबीस दिनांक पाँच जनवरी 2024 को प्रस्तुत किया गया। अब देखिए, MPNRC जो है रिजल्ट जारी करने के लिए हाई कोर्ट के सामने एक आवेदन लगाया है, समझ गए, एक आवेदन लगाया है, पीआईडी नंबर आपके सामने है, ये एप्लीकेशन लगाया गया है, ठीक है, पाँच जनवरी को प्रस्तुत किया गया है। आवेदन के निराकरण पश्चात आगामी कार्रवाई की जाएगी। अब काउंसिल के द्वारा ये कहा गया है कि आवेदन के निराकरण के बाद जो है आगे की कार्रवाई की जाएगी। इसका मतलब है अध्यक्ष द्वारा अनुमोदित, जो MPNRC के जो डायरेक्टर हैं उनके द्वारा यह अनुमोदित है। देख सकते हैं एकदम ऑफिशियल है, गलत चीज़ को हम प्रमोट नहीं करते हैं। तो बिल्कुल यह आपका भोपाल रजिस्ट्रेशन काउंसिल के द्वारा जारी किया गया है। इसमें यही कहा गया है माय डियर कि जो रिजल्ट है, जो MPNRC के द्वारा जो एग्ज़ाम हो गए हैं, उनको रिजल्ट के परिणाम जारी करने के लिए जो है उच्च न्यायालय में जो रो अभी स्टे लगा है, जो रोका गया है रिजल्ट को, उस रिजल्ट को जारी करने के लिए आवेदन दिया गया है, समझ गए, हाई कोर्ट में। अब कह रहा है कि जब वहाँ से कुछ निराकरण हो जाएगा आवेदन का, मीन्स आवेदन पर कुछ बातें हो जाएगा और वहाँ से क्या कुछ दिया जा रहा है बातें, उसके बाद कार्रवाई की जाएगी। अगर पॉजिटिव बातें निकल के आता है तो आपके रिजल्ट जारी किए जाएंगे। अगर उस आवेदन का कोई मतलब नहीं बनता है, जैसा कि जानते हैं कि अभी कोर्ट में सुनवाई चल रही है, अभी सीबीआई को रिपोर्ट अपना जो है सौंपना है, तो उसको देखते हुए अगर कोर्ट इसको उतना महत्व अगर नहीं दे रहे हैं तो समझ लीजिए कुछ नहीं होगा। फिर आपका रिजल्ट जो कोर्ट में जो चल रहा है मामला, उसके बाद ही कुछ होगा।
तो इसका मतलब यही है कि आपके नर्सिंग काउंसिल थोड़ा सा जाग गया है, और जागा भी तब है जब हो सकता है कि कोर्ट भी अपना निर्णय जो है रिजल्ट के बारे में कुछ दे, समझ गए। लेकिन अच्छी बात यह है कि अब जो आपका MPNRC है वो भी जो है अब अपना सुगबुगाहट रख रहा है, समझ गए। तो इस हिसाब से देखा जाए तो आपके लिए अच्छी खबर है कि जो काउंसिल है, काउंसिल ने अपना आवेदन सौंपा है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में, और पीआईडी नंबर आपके सामने में है, आवेदन क्रमांक संख्या, ठीक है ना, और यह प्रस्तुत किया गया है। अब देखिए इसका निराकरण कब तक हो पाता है, कितना जल्दी हो पाता है, ये देखने वाली बातें होगी, समझ गए। हमें नहीं लगता है कि इतना जल्दी इसका निराकरण हो जाएगा, क्योंकि कोई भी केस तो अभी चल ही रहा है। रिजल्ट से संबंधित स्टूडेंट ने, रिजल्ट से संबंधित बहुत सारे संस्थानों ने जो है अपना केस डाला, लेकिन किसी का कुछ नहीं निराकरण हुआ, सबको जो है उसी के साथ कनेक्ट कर दिया गया, समझ गए ना। तो हमें नहीं लगता है कि इस रजिस्ट्रेशन देने का, आवेदन देने का कोई ज़्यादा मतलब है, कोई ज़्यादा फ़ायदा है। लेकिन एक बात ये भी है कि हो सकता है काउंसिल अपने तरीक़ा से दिया है तो, और पहले से भी स्टूडेंट लोग दिए हैं, तो हो सकता है कि थोड़ा सा इसका पॉजिटिव अंश मिले कि रिजल्ट के रिगार्डिंग कुछ खबर अच्छा आ जाए कि हाँ भाई रिजल्ट आप जारी कर सकते हैं, कर दो, तो हो सकता है। लेकिन हमें इसलिए नहीं लग रहा है क्योंकि ये पाँच जनवरी को अपना जो है कोर्ट में आवेदन दिए, अब इसका निराकरण कब तक होगा यही मुश्किल लगता है। अगर ये नहीं लगता है कि पाँच दिन दस दिन में निराकरण इसका हो जाएगा, हमें नहीं लगता है, क्योंकि कोर्ट में कुछ भी आवेदन देते हैं तो कोई स्पेशल कोर्ट के लिए कोई आदमी नहीं होता, चाहे एमपी काउंसिल ही क्यों ना हो, यह स्पेशल है नहीं कोर्ट के नज़रों में। तो इस हिसाब से देखा जाए तो वही बातें हैं कि इत-, उतना ज़्यादा इसका मतलब नहीं है, क्योंकि हम लोग जानते हैं सत्रह तारीख को आपका जनवरी में सत्रह को सुनवाई होने वाला है, सीबीआई का रिपोर्ट आएगा और रिपोर्ट के बाद कोर्ट खुद जो है इस पर फैसला देने वाली है कि क्या करना है आगे, समझ गए ना। रिजल्ट देना है या किनका देना है, किनका नहीं देना है, या टोटल का देना है, तो कोर्ट अपना आप खुद जो है आपको निर्णय दे देगा। और ये जो है MPNRC तब जगह है जब मामला धीरे धीरे अब लास्ट में आ रहा है, समझ गए ना। इससे पहले MPNRC नहीं जग रहा था। तो यही सब चीज़ें हैं, देख सकते हैं। ये MPNRC को एक बहाना मिल गया कि भाई लास्ट समय में ही, लेकिन हम थोड़ा सा प्रयास कर लेते हैं ताकि नज़रों में तो ये हो जाएंगे कि हाँ मैंने भी प्रयास किया, समझ रहे हैं ना, वही चीज़ें हैं। बाकी अगर MPNRC के अगर थोड़ा सा जागने से अगर फ़ायदा स्टूडेंट को हो जाता है तो, तो ये बड़ी अच्छी बात है। हम तो कहते हैं कि आप दिए हैं बिल्कुल सही है, लेकिन इसका निराकरण भी जल्दी हो जाए तभी।
बाकी आप लोग क्या सोचते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में, अपना राय ज़रूर रख सकते हैं, ठीक है। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। आप बता सकते हैं कि क्या इसका कुछ बेहतरीन फ़ायदा इसका होने वाला है या नहीं होने वाला है, आप लोग हमें जो है ज़रूर कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है ना। तो बाकी चलिए मिलते हैं आपसे, और अच्छा लगेगा कि अगर MPNRC कुछ प्रयास किया और इसका Result आ जाएगा, कुछ परिणाम निकल के आ जाएगा, पॉजिटिव परिणाम, तो अच्छा लगेगा कि चलो भाई MPNRC भी स्टूडेंट का ख्याल रख रही है, ठीक है ना। बाकी यही अपडेट था, मैंने बता दिया, लेकिन है तो आपके Result के ही रिगार्डिंग, लेकिन जो भी हो मन की संतावना देने के लिए अच्छा खबर है। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।